मैं रामकृष्ण मीणा, सहायक आचार्य हिंदी बीए पार्ट सेकंड, प्रथम प्रश्न पत्र paper 1st में सभी छात्रों का से स्वागत करता हूं। और आज का हमारा विषय है वो है रीतिकाल का प्रवर्तक कवि किसे माना जाए, चिंतामणि अथवा केशव। ये सबसे बड़ा विवादास्पद प्रश्न है कि रीतिकाल का प्रवर्तक कौन है, चिंतामणि है अथवा आचार्य केशवदास। इसको लेकर ही ये हमारा विवादास्पद है। सबसे पहले रीतिकाल का प्रवर्तक का श्रेय किसे मिले अर्थात रीतिकाल का प्रवर्तक का अर्थ क्या है, कौन कवि किस काल विशेष का प्रवर्तक हो सकने की क्षमता रखता है। प्रवर्तक का अर्थ किसी परंपरा या प्रवृत्ति की नींव देने वाला, अर्थात प्रवर्तक उसे कहते हैं जो किसी परंपरा या किसी प्रवृत्ति की नींव डालने वाला होता है, उसको हम रीतिकाल का किसी भी काल का प्रवर्तक कह सकते हैं। रीतिकाल का नहीं, जो किसी परंपरा प्रवृत्ति की नींव डालता है वही व्यक्ति उस प्रवृत्ति का, इस परंपरा का प्रवर्तक कहा जा सकता है। जो किसी विशेष प्रवृत्ति को चलाए वही प्रवर्तक होता है, अर्थात जो भी प्रवृत्ति की नींव डालता है वही व्यक्ति उसका प्रवर्तक माना जाता है। इसके साथ ही उस व्यक्ति का प्रतिभाशाली होना, गंभीर मत होना और दूसरों को अपने अनुसार चलाने की क्षमता से युक्त होना भी अनिवार्य है। तो इसी प्रवृत्ति को लेकर जो हमारा आज का जो टॉपिक है, जो विषय है, वो है रीतिकाल का प्रवर्तक कवि या रीतिकाल प्रवर्तक कवि केशवदास अथवा चिंतामणि। इस विषय को लेकर के विवाद है। तो रीतिकाल का प्रवर्तक किसे माना जाए, यह प्रश्न विवादास्पद है, क्योंकि कुछ विद्वान आचार्य केशव को रीतिकाल का प्रवर्तक मानते हैं और कुछ आचार्य चिंतामणि को यह गौरव देना चाहते हैं। डॉक्टर श्याम सुंदर दास का मत है कि यह समय विभाग के अनुसार केशव भक्तिकाल में पढ़ते हैं और गोस्वामी तुलसीदास आदि के समकालीन होने तथा रामचंद्रिका आदि ग्रंथों लिखने के कारण वे केवल रीतिवादी नहीं कहे जा सकते, परंतु उन पर पिछले काल के संस्कृत साहित्य का इतना अधिक प्रभाव पड़ा था कि अपने काल की हिंदी काव्यधारा से पृथक होकर वे चमत्कारवादी कवि हो गए और हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा के आचार्य कहलाए। इससे कुछ लोग यह निष्कर्ष निकालते हैं कि केशव को श्याम सुंदर दास, श्याम सुंदर दास जी ने रीतिकाल का प्रवर्तक माना। वस्तुतः ये निष्कर्ष निकालना उचित नहीं।
कारण इस कथन से यही स्पष्ट होता है कि केशव ने रीति ग्रंथों का सृजन किया और उसमें वे आदिम आचार्य हैं। यद्यपि श्याम सुंदर दास का ऐसा मानना भी निराधार है, क्योंकि केशव से पूर्व भी कई रीति ग्रंथ लिखे गए हैं। उदाहरणार्थ सूरदास का साहित्य लहरी, नंदन दास का रसमंजरी, कृपाराम की हित तरंगिणी व कर्णेश का कर्णाभरम। हाँ, यह बात अवश्य है कि इन ग्रंथों में काव्यशास्त्र का गंभीर और सांगोपांग विवेचन नहीं हुआ है। पहले पहल इस पद्धति पर रचना करने वालों में आचार्य केशव का ही नाम जाता है। रामचंद्रिका तक में यही प्रवृत्ति देखी जा सकती है। आचार्य शुक्ल का मत उपयुक्त मत के बिल्कुल विपरीत है। उनकी दृष्टि में रीतिकाल के प्रवर्तक आचार्य केशव न होकर चिंतामणि है। शुक्ल जी यह मानते हैं कि केशवदास ने काव्य के सभी अंगों का निरूपण शास्त्रीय पद्धति पर किया है। इसमें संदेह नहीं कि काव्य रीति का सम्यक विवेचन और समावेश पहले पहल आचार्य केशव ने ही किया है। पर यह मानकर भी शुक्ल जी आचार्य केशव को रीतिकाल के रीति ग्रंथों का प्रवर्तक का श्रेय देने में हिचकते। वे कहते हैं कि हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रभाव केशव की कवि प्रिया के प्राय पचास वर्ष पीछे चला है और वह भी एक भिन्न आदर्श लेकर, केशव को आदर्श, केशव के आदर्श को लेकर नहीं। प्रश्न यह है कि आखिरकार शुक्ल जी की इस मान्यता का आधार क्या है? इसके उत्तर स्वरूप आचार्य शुक्ल जी का यह मत अवलोकनीय है। साहित्य की मीमांसा प्राय बढ़ते बढ़ते जिस स्थिति पर पहुँच गई थी, उस उस स्थिति से सामग्री न लेकर केशव ने उसके पूर्व की स्थिति से सामग्री ली थी। उन्होंने हिंदी पाठकों को काव्यांग निरूपण की उस पूर्व दिशा का परिचय कराया था जो भामह उद्भट के समय थी, उस उत्तर दिशा का नहीं जो आनंद वर्धनाचार्य मम्मट विश्वनाथ द्वारा विकसित हुई। पर केशवदास के उपरांत तत्कालीन रीति ग्रंथों की परंपरा चली नहीं। कवि प्रिया के पचास वर्ष पीछे उसकी अखंड परंपरा का आरंभ हुआ। यह परंपरा केशव के दिखाए हुए पुराने आचार्यों भामह, उद्भट आदि के मार्ग पर न चलकर परवर्ती आचार्य परिष्कृत मार्ग पर चली। काव्य के स्वरूप और अंशों के संबंध में हिंदी के रीतिकार कवियों ने संस्कृत के इन परवर्ती आचार्यों का मत ग्रहण किया। हिंदी के रीति ग्रंथों की अखंड परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली है। अतः रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से ही मानना चाहिए। आचार्य शुक्ल का ये मत प्राय मान्य रहा है। हाँ, कतिपय विद्वान ऐसे भी हैं जो केशव को बहुमुख प्रतिभा का धनी मानकर यहाँ तक प्रमाणित करते हैं कि केशव तो रीतिकालीन सभी प्रवृत्तियों के प्रवर्तक हैं। अधिक संख्य आलोचक मानते हैं कि केशव केवल रीति परंपरा के प्रवर्तक ही नहीं ठहरते, प्रत्युत रीतिकालीन साहित्य में उपलब्ध होने वाली अन्य प्रमुख प्रवृत्तियों के भी प्रवर्तक ठहरते हैं। हम यह निसंकोच भाव से कह सकते हैं कि रीति परंपरा को सुप्रवर्तित और पूर्णतः प्रस्तुत करने का श्रेय केशव को ही है। अतः हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि रीति काल का जो प्रवर्तक जो कवि है वो चिंतामणि है, जबकि संपूर्ण रीति काल का श्रेय हम केशवदास को दे सकते हैं, लेकिन प्रारंभिक जो नींव केवल चिंतामणि से ही प्रारंभ होती है, इसलिए हम रीति काल का प्रवर्तक प्रवर्तक को अगर एक शब्द में हम उसको निष्कर्ष में पहुँचते हैं कि रीति काल का प्रवर्तक चिंतामणि है। अब है रीति का अर्थ, अर्थात रीति काल का जो प्रवर्तक कवि चिंतामणि को माना है, तो सबसे पहले हमको रीति का अर्थ समझना चाहिए। तो सबसे रीति का प्रवर्तक के नाते रीति क्या है, इसका अर्थ क्या है। आचार्य वामन ने अपने सुप्रसिद्ध ग्रंथ काव्यालंकार में रीति को काव्य की आत्मा कहा है, रीतिर आत्मा काव्यस्य। वैसे शाब्दिक दृष्टि से रीति का अर्थ है शैली, परंपरा, प्रणाली या पद्धति। संस्कृत में रीति को विशिष्ट पद रचना माना गया है और यह विशिष्ट गुणों पर आधारित है, जैसा कि रीति सिद्धांत के प्रवर्तक वामन का मत है। रीति का दूसरा संबंध पद रचना से है, जो कि समास पर निर्भर है। अतः कुछ आचार्यों ने समास हिंसा, स्वल्प समासता, दीर्घ समासता के रूप में रीति को देखा है। आचार्य कुंतक ने रीति को मार्ग कहा है, जिसका मूल आधार कवि स्वभाव है। आचार्य विश्वनाथ ने इसे रस का उपकार करने वाली कहा है। उन्होंने इसे शैली के रूप में ग्रहण किया है, जिसका आधार वर्ण, संगठन, गुण, समास है। हिंदी साहित्य में रीति शब्द का प्रयोग प्राय शैली या मार्ग के विशिष्ट रूप में कहा गया है। आलोचक डॉक्टर भागीरथ मिश्र के अनुसार रीति शास्त्र का तात्पर्य उस लक्षण से वाले या सिद्धांत चर्चा करने वाले ग्रंथों से है, जिसमें अलंकार, रस, वक्रोक्ति, ध्वनि आदि के स्वरूप भेद, अवयव आदि लक्षण दिए हुए, दिए हों। इन परिभाषा इस परिभाषा के अनुसार रीतिशास्त्र के अंतर्गत रीतिशास्त्र के अंतर्गत सिद्धांत रचना, काव्य लक्षण प्रस्तुत करने वाले सभी प्रकार, सभी के ग्रंथों को सम्मिलित किया जा सकता है। वास्तव में हिंदी में रीति शब्द का प्रयोग व्यापक अर्थ में किया गया है। हिंदी साहित्य की रीति काल में इसी प्रकार के ग्रंथों की बहुलता रही है, जिनमें न केवल रीति को काव्य की आत्मा माना है, अपितु काव्य लक्षण प्रस्तुत करने का प्रयास भी किया गया है। इस दृष्टि से हिंदी का रीति साहित्य संस्कृत के रीति साहित्य से कई रूपों में भिन्न भी है। उसमें संस्कृत के रीति शास्त्र का अक्षरशः पालन भी किया गया है। सामान्यतः हिंदी में रीति का प्रयोग उन ग्रंथों के लिए निमित्त किया गया है, जिनमें काव्य के विविध अंगों का उदाहरण सहित विवेचन प्रस्तुत किया गया है। डॉक्टर नगेंद्र ने काव्य रचना संबंधी नियमों के पालन को रीति नाम दिया है और उनके मतानुसार रीति काव्य में वस्तु की अपेक्षा, आत्मा के उत्कर्ष की अपेक्षा शरीर के अलंकरण की प्रधानता है। अतः हम इस निष्कर्ष में पहुँचते हैं, संक्षिप्त में कह सकते हैं कि वह काव्य जो अलंकार, गुण, रस, ध्वनि, वक्रोक्ति, नायिका भेद आदि की शास्त्रीय प्रणाली के आधार पर लिखा गया है, रीति काव्य है। इस प्रकार के काव्य की परंपरा बहुत पुरानी रही है और संस्कृत साहित्य में इस प्रकार के साहित्य की सर्जना विपुल मात्रा में हुई है। हिंदी को यह परंपरा संस्कृत से प्राप्त हुई। वह युग जिसमें इस प्रकार के ग्रंथों की बहुलता रही, साहित्य के इतिहास में रीति काल के नाम से अभिहित किया गया है। हिंदी साहित्य के इतिहास की परंपरा में विगत दो हज़ार वर्षों से रचित साहित्यिक कृतियों का विवरण सम्मिलित है। युग विशेष की परिस्थितियों ने समय समय पर तत्कालीन चिंतन धारा को प्रभावित किया और जो प्रमुख सर्वमान रही अथवा जिसका सर्वाधिक अनुकरण हुआ, उसी के आधार पर युग विशेष का नामांकन किया गया है। इस युग की प्रमुख प्रवृत्ति, मुख्य प्रतिपाद्य विषय निरूपण प्रवृत्ति के आधार पर भी इस युग को किसी नाम की संज्ञा दी गई है। Thank you, धन्यवाद।